हेलो फ्रेंड्स, उर्मिला क्रेशन में आपका स्वागत है, आज मैं आपको गोटा पती से रंगोली बनाने बता रही हूँ, इसको हम घर पे भी बना सकते हैं, प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल उर्मिला क्रेशन सबसे पहले हमें एक गत्य पे यह measurement जो मैंने यहां पर बता रखा है, यह no down कर लीजिए, और इसके साब से हमारे को यह एक piece काटना है, इसमें मैंने यहां पे 20 cm का एक square बनाया है, और फिर उसके बाद में मैंने इसके corner पे यह design बनाई है और चार पीस मैंने इस design के और काटे हैं, आप measurement के लिए screenshot लेके, आप measurement ले सकते हैं और इसको trace कर सकते हैं, यहां पर मैंने साटन का कबड़ा लिया है, एक orange कलर का, और एक रानी कलर, और एक red कलर, सबसे पहले हम इन चारों किनारों पे, यह orange कलर का, पेस्ट करेंगे, glue की मदद से, तो देखिए मैंने कैसे पेस्ट करया इसको, तिर यह लिएBlack लेक oldest अकते हैं, और जहां, चोजा कर सकते हैं, जो तो दो जोबादगा पहां आप जोगाने, पूदाभ 누ाव masa में अकन इसको, अब हम ये रानी कलर का कपड़ा पेस्ट करेंगे यहां पर मैंने गोटे पत्ते की लेस लगाई है जो मार्केट में आसानी से मिल जाती है झाल झाल अब मैं एक नई डिजाइन की और टपती की लेस लगा रही हूँ आपके पास जो भी डिजाइन हो जो भी हो आप लगा सकते हो इस पर यह बीच में एक गुटब पती का फ्लावर लगाया है और साइड में यह मैं कुंदन लगा रही हूँ ग्रीन कलर के तिलक शेप के कुंदन मैं यह आपर पेस्ट करें है अब इसी तरह में मेरे चोटे वाली इस क्रेश्ट से को भी इसी तरह से डेकोरेशिंग करूंगी तो इस दिवाली अपने हाथों से रंगोली बनाईए और अपने घर को सजाईए यहाँ पर मैंने एक मोती की लड़ी और यूज में ली है और उसको भी मैंने ग्लू से पेस्ट कर दिया है तो आपको यह रंगोली कैसे लगी आप जरूर बनाईएगा वहती सुंदर रंगो बनती है और अपने घर को सजाईए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए ठेंक यू बाई बाई